बिहार सरकार का कहना है कि bihar jamin survey हम इसलिए करवा रहे हैं ताकि जो केस मुकदमा है ना कोर्ट में, इसमें 50% से ज़्यादा 60% लगभग जो केस है वो ज़मीन से जुड़ी हुई केस है। सही बात है, लेकिन 60% केस अगर ज़मीन से जुड़ी हुई केस है तो 60% में चौवन परसेंट चौवन परसेंट जो ज़मीन से जुड़ी हुई केस है उसके पीछे जो सबसे मुख्य जिम्मेवार हैं वो हैं सीओ, कर्मचारी और ज़मीन माफिया। ज़मीन रैयत नहीं है। और आपसी विवाद अगर है, जैसे भाई का भाई से या भाई या फिर बाप का बेटा से या भाई का भतीजा से, किस किसी भी तरह का मतलब आपसी पारिवारिक जो विवाद है वो हम समझते हैं कि मात्र 6% है। अब ये जो मामला सामने आया है ये इसलिए सामने आया है क्योंकि लोग अब खुलकर अपनी बात को रख रहे हैं। आपको बता दें कि इससे पहले हमने एक रिपोर्ट बनाया था, उसमें हमने बताया था कि पटना जिला के डीएम चंद्रशेखर सिंह जो कि धनरुआ प्रखंड के सीओ को लेकर जो उन्होंने बात कही वो काफ़ी वायरल हुआ और काफ़ी लोगों ने उसे देखा, सुना, समझा। और ये एक्शन इसलिए हुआ क्योंकि इसके लिए वहाँ के रैयतों ने आवाज़ उठाया और उस आवाज़ को मीडिया के माध्यम से चंद्रशेखर सिंह तक पहुंचा और इसके बाद ये एक्शन हुआ, जिसमें हमारे एक व्यूअर्स हैं शिव चंद्र प्रसाद, उनके कहने पे हमने भी कई बार आवाज़ उठाया और वो आवाज़ चंद्रशेखर सिंह तक पहुंचा। हालांकि उनकी आलोचना भी हुई कि आपको इस तरह से इस भाषा के साथ सीओ को फटकार नहीं लगाना चाहिए था। उन्होंने काफ़ी अपशब्दों का भी प्रयोग किया है, ये अलग बात है, लेकिन देखिए जो जिस भाषा को समझे उसको उसी भाषा में समझाना भी पड़ता है। अब लगभग 80 लोगों ने इस रिपोर्ट के ऊपर comment करके अपना समस्या, अपने क्षेत्र की समस्या उन्होंने बताई है। कुछ लोगों ने धन्यवाद भी दिया है, नमस्कार भी कहा है। और शिव चंद्र प्रसाद जो कि पटना के धनरुआ प्रखंड के हैं, जिनका समस्या था, उन्होंने भी धन्यवाद कहा है कि आपने आवाज़ उठाया, इस पे कार्रवाई हुई, इसके लिए आपका धन्यवाद। हम थक हार गए थे, हम हार मार लिए मान लिए थे। तो बिहार के आप किसी भी जिला से बिलोंग करते हैं, किसी प्रखंड में आपका ज़मीन है, आप परेशान हैं, तो आवाज़ उठाइए और हम कोशिश करेंगे कि आपको आवाज़, जो आपका आवाज़, आपकी समस्या है, वो सोशल मीडिया के माध्यम से हम उन अधिकारी, उन मंत्री तक पहुंचाएं जहां आपकी समस्या का समाधान हो।
अब इस नाम को अगर हम पढ़ने जाएं, वैसे आप जाकर देख सकते हैं, आप मेरे चैनल पे जाएंगे और एक के वीडियो है जिसका टाइटल है पटना के, देखिए इसका टाइटल है पटना के डीएम की बात सुनकर बिहार के रैयत खुश हो गए। ज़मीन सर्वे से जुड़ी हुई ये रिपोर्ट है। अब अगर इसका comment हम आपको पढ़कर बताएं तो अशोक महतो हैं जिनका कहना है कि आपका न्यूज़ हमें बहुत अच्छी लगी। अशोक महतो की तरफ से कोटि कोटि नमस्कार, आपको भी नमस्कार। इसके बाद हैं कटरा प्रखंड के बहुत सारे भ्रष्टाचार भरे हुए हैं, वहाँ के सीओ सुनते हैं ना कर्मचारी सुनते हैं, और परिमार्जन करने के लिए अभी तक उन्होंने परिमार्जन नहीं किया, यानी ये परिमार्जन के लिए कहे हैं। तो ये जो समस्या है ना, किसी एक जिला का नहीं है, किसी एक प्रखंड का नहीं है, सभी जगह का है, एक का दो का छोड़कर सब जगह का ये समस्या है। लेकिन एक अच्छी खबर ये है कि बिहार सरकार के भूमि राजस्व मंत्री दिलीप जायसवाल, देखिए दिलीप जायसवाल का जो छवि है वो साफ सुथरा है, वो भ्रष्टाचारी और भ्रष्टाचार को बिल्कुल बर्दाश्त नहीं करते हैं, उनकी जो छवि है साफ सुथरा है। और सबसे पहले हम आपको एक बात क्लियर कर दें कि बिहार में ज़मीन सर्वे का जो काम चल रहा है बहुत अच्छी पहल है ये। भले ही कुछ लोगों को थोड़ी देर के लिए तकलीफ लगेगा, परेशानी होगी, लेकिन जब ज़मीन सर्वे का काम कंप्लीट हो जाएगा ना, तो बिहार के हर ज़मीन मालिक को बहुत फायदा होने वाला है इसका। और मंत्री जी की अगर बात करें तो उनका उद्देश्य यही है कि बिहार में ज़मीन सर्वे का काम हर हाल में हो और साफ सुथरी हो, बिना भ्रष्टाचार के हो। लेकिन उनको पता कैसे चलेगा कि भ्रष्टाचार हो रहा है, जब तक आप आवाज़ नहीं उठाएंगे। तो ये अठहत्तर लोग जो हैं, अठहत्तर अस्सी लोग जो हैं, इसमें कुछ लोगों ने सिर्फ ये कहा है कि आपका धन्यवाद, तो हम उनकी बात नहीं करेंगे, लेकिन जो समस्या है वो हम आपके साथ शेयर करेंगे और उनको भी इंसाफ मिलेगा, उनके साथ भी इंसाफ होगा। क्योंकि जब मंत्री जी सोच लिए हैं कि बिहार में ज़मीन सर्वे बिल्कुल निष्पक्ष हो, तो निष्पक्ष ऐसे नहीं होगा। मंत्री जी कह दी और निष्पक्ष हो गया, ऐसा नहीं है। मंत्री जी हर प्रखंड में जाकर, हर गांव में जाकर निष्पक्ष नहीं कर सकते हैं। अगर कहीं भ्रष्टाचार है तो इसके लिए आपको आगे आना होगा, आवाज़ उठाना होगा, बिना आवाज़ उठाए नहीं हो सकता है। और इसके अलावे बहुत से ऐसे लोग हैं, पूर्वी चंपारण के संग्रामपुर अंचल कार्यालय से मेरा जमाबंदी ऑनलाइन नहीं हो रहा है, इन्होंने अपना नाम नहीं लिखा है। और इसके अलावे और भी लोग हैं, आप जाकर देख लीजिएगा, बहुत इसमें अस्सी लोगों का comment है, पढ़ने में काफ़ी वक्त लग जाएगा। लेकिन हम आपको वो चीज़ बताने आए हैं आज कि आपका आवाज़ सोशल मीडिया के माध्यम से उन उच्च पदाधिकारी तक पहुंचेगा। देखिए, इसमें दो बातें हैं। अगर आपके ज़िले में बड़े पदाधिकारी भी इसमें लगे हुए हैं तो इसमें थोड़ा वक्त लगेगा, लेकिन अगर बड़े पदाधिकारी इसमें शामिल नहीं हैं, जैसे सीओ और कर्मचारी के मिली भगत से, बहुत से लोगों का comment है कि मिली भगत से उनका ज़मीन का जो दाखिल खारिज है वो किसी और के नाम पे कर दिया गया है। कहीं कहीं बहुत बड़ा घोटाला है, ज़मीन बिका नहीं है लेकिन ज़मीन पेपरों में बेच दिया गया है। अब जो दबंग है उस ज़मीन पे कब्जा करके भी बैठ गया है। तो ये सब जो चीज़ें हैं, ये इसको छोटी बात नहीं कहा जा सकता, इसमें बहुत से लोग मिले हुए हैं। तो इस पे कार्रवाई होने में वक्त लगेगा। ऐसा नहीं है कि आपने comment किया, हमने इस पे रिपोर्ट तैयार किया, आपकी आवाज़ को हमने सोशल मीडिया के माध्यम से उठाने की कोशिश किया और बस कुछ दिनों में उस पर कार्रवाई हो जाएगी, ऐसा नहीं है, लेकिन कार्रवाई होगी। देखिए, एक बात आप ये मानेंगे कि बीमारी जितना पुराना होगा, जितना जटिल होगा, उसका इलाज उतना ही पुराना होगा, उतना ही ज़्यादा वक्त लगेगा। पुराना दवाई, उसके लिए दवाई कड़वी देनी पड़ेगी और वक्त लगेगा, समय तो देना पड़ेगा, अचानक से कुछ नहीं होगा। लेकिन चंद्रशेखर सिंह पटना के डीएम जैसे जहां अधिकारी होंगे, वहां कर्मचारी और सीओ को क्लास तो लगाएंगे ही, उनको लाइन पे भी लाएंगे। तो अगर आप ये मानते हैं कि आपके क्षेत्र में, आपके प्रखंड में बहुत ज़्यादा भ्रष्टाचार है, तो फिर उसका कुछ सबूत आप इकट्ठा कीजिए, तो जल्द कार्रवाई होगी। और जो हम पहले आपको बता रहे थे कि 60% जो केस है उसमें से चौवन परसेंट केस सिर्फ इसलिए है कि राजस्व अधिकारी के मिली भगत के कारण लोग आपस में लड़ रहे हैं। अब किसी का जमीन है और उसका जमीन ना वो बेचे है ना किसी को दान दिए हैं, और कोई उस पर कब्जा कर ले और कहे कि मेरे पास उसका पेपर है, हम इसका रसीद कटा रही है, ज़मीन मेरा है, तो ये लड़ाई होगा या नहीं होगा? तो इन देखिए, एक बात है, कोई भी ज़मीन हो, किसी का भी ज़मीन हो, अगर किसी के पास ट्रांसफ़र हुआ है तो उसका कोई ना कोई स्रोत होगा, चाहे वो दान में दिया गया हो या फिर बेचा गया हो, कोई तो स्रोत होगा ना, वो स्रोत दिखाना पड़ेगा। किसी के कह देने से कि ये ज़मीन मेरा है नहीं होगा, उसके लिए प्रूफ देना होगा।
बाकायदा बिल्कुल प्रूफ और पेपर के साथ। अब कई जगह की समस्या ये है कि लोग कह रहे हैं कि न तो प्रखंड में इसका पेपर है और न ही जिला में है, जिला रिकॉर्ड रूम में है, और मेरे पास जल गया, फट गया, चोरी हो गया या किसी भी तरह से नष्ट हो गया, तो वो पेपर कहाँ से आएगा? और उस ज़मीन का जो मालिक हैं वो उतने पहुंच वाले नहीं हैं, उनकी उतनी पहुंच नहीं है कि अधिकारी उनकी बात सुने। तो ये एक बहुत बड़ी समस्या है। लेकिन समाधान सबका है, आवाज़ उठेगी तो समाधान होगी, आवाज़ उठनी चाहिए। तो आपके क्षेत्र में जो समस्या है उसके लिए आप comment करें, उसके लिए आप बताएं और नाम पता बिल्कुल साफ शब्दों में लिखें ताकि उस पर रिपोर्ट बनाया जा सके। अगला जो हम रिपोर्ट बनाएंगे, अगर आप ये रिपोर्ट आप देख रहे हैं ना, और अगला रिपोर्ट जो हम बनाएंगे उसको भी आप देखिएगा, तो हो सकता है उसमें भी आपका समस्या दिखे, क्योंकि बहुत से लोगों का एक ही समस्या है। जैसे ज़मीन का पेपर नहीं मिल रहा है, इसका समाधान कैसे होगा? बहुत से लोगों का समस्या ये है कि पैसा भी दे दिया गया है परिमार्जन के लिए, लेकिन इसके बावजूद हो नहीं रहा है। कई लोग comment करके बता रहे हैं, आप जाकर देखिए ना comment सेक्शन में, कि नवंबर आ गया लेकिन हमने सितंबर में स्टार्टिंग में ही दिया था, दो महीना निकल चुका है, इसके बावजूद कोई भी कार्रवाई नहीं हुई, ऑनलाइन कुछ भी नहीं शो कर रहा है पैसा देने के बावजूद। तो पैसा असल में होता क्या है ना कि जो पैसा आप दे रहे हैं वो डायरेक्ट ना तो सीओ ना कर्मचारी लेता है, उनके होते हैं दलाल। कई लोग तो comment करके कहते हैं उनके एक नहीं चार चार पांच पांच दलाल होते हैं, और जब तक आप उससे नहीं मिलेंगे आपका काम ही नहीं होगा। कई जगह का यह भी समस्या है कि जो नंबर है ऑफिशियल नंबर, उस पर वो फ़ोन ही रिसीव नहीं करते हैं। आप कहाँ हैं, कब काम होगा, नहीं होगा, हो रहा है, नहीं हो रहा है, कम से कम फ़ोन करके अगर लोग जानकारी लेना चाहते हैं, ये आधुनिक युग है, डिजिटल इंडिया का युग चल रहा है, तो फ़ोन के माध्यम से भी लोग जानकारी लेकर परेशान होने से बचेंगे। तो फ़ोन नहीं उठाया जाता है, ये एक समस्या ये है। तो इन तमाम समस्याओं को अधिकारी, जो ईमानदार अधिकारी हैं, जो मंत्री हैं, वो इसको देखेंगे, समझेंगे और इस पे एक्शन लेंगे। लेकिन आप अपनी समस्या, अपने क्षेत्र की समस्या, अपना नाम पता के साथ, अपने डिस्ट्रिक्ट, अंचल, प्रखंड के साथ लिखें, हम आवाज़ उठाएंगे और आपकी समस्या का समाधान सौ परसेंट होगा। जो आपके दिमाग में एक बात चल रहा है ना कि बिहार में भ्रष्टाचार तो होते ही रहता है और चलता ही रहेगा, कोई कोई आए कोई जाए, इसका समाधान नहीं होगा। नहीं, ऐसा नहीं है। ईमानदार नेता भी हैं और ईमानदार अधिकारी भी हैं और उन्हीं के बदौलत ये जो धरती है ना चलता है। अगर सभी भ्रष्टाचारी हो जाएंगे तो समझिए कि ये चलेगा ही नहीं। तो हैं और इसलिए चल रहा है और चलेगा। तो आप अपनी समस्या जरूर लिखें। मिलते हैं अगले अपडेट में। नमस्कार, जय हिंद, थैंक यू.